नमस्कार मित्रों, मैं हिमांशु वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel polytechnic classes में। मित्रों, आज मैं आप सभी के लिए Irrigation engineering का लेक्चर नंबर सेवन लेकर आया हूं। लेक्चर नंबर सेवन जिस चैप्टर का नाम है आपके कैनाल हेडवर्क्स। कैनाल हेडवर्क्स में मैं आपको आज एम सी क्यूज़ कराऊंगा। इसका जो विस्तृत लेक्चर है, जो रेगुलर लेक्चर चल रहे थे, उन लेक्चर्स को मैं आपको पाँच जुलाई के बाद उनको भी करवाऊंगा। और उनको करवाने के बाद इरिगेशन का जो आपका सिलेबस है, अब जो परंपरागत सिलेबस है, जो पहले पेपर होते थे, उसको भी ज़रूर पूर्ण करवाऊंगा, क्योंकि उससे ही हमारी नॉलेज जो है वो बढ़ती है। क्योंकि semester exams mcq के टाइप में होगा, इसलिए हम जो है एमसीक्यूज पहले करवा दे रहे हैं, थ्योरी क्लास बाद में करवाएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं कैनाल हेडवर्क्स। ठीक है, कैनाल हेडवर्क्स होता क्या है, पहले मैं एक थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी दे दूं कि जब हम रिवर है हमारी, मान लीजिए ये रिवर है, इस रिवर से हमें कोई नदी नहर निकालनी होती है या सिंचाई के लिए कोई नाला निकालना होता है, बड़ा ड्रेन निकालना होता है, आप उसको नहर मान के ही चलिए, ठीक है, तब हम इस नदी से, पर्टिकुलर नदी से, पर्टिकुलर रिवर से हम क्या करते हैं, कोई नहर साइड से ऐसे निकालते हैं। तो जो इसके वहाँ पर, इसके साइड पर, यहाँ पर और इसके बैराज बनाना पड़ता है, वियर बनाना पड़ता है, पानी को रोकना पड़ता है, यह सब प्रक्रिया कहलाती है कैनाल हेडवर्क्स। तो ये कि ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है इस चैप्टर का कि इसमें क्या-क्या होता है। अब उसके लिए जो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बनती हैं उनके बारे में हमें पढ़ाई करनी पड़ती है। ठीक है, तो चलिए इसकी डिटेल तो मैं बाद में बताऊंगा अभी आपको। अभी आपको मैं जो है एमसीक्यूज कराऊंगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, और शेयर नहीं किया है तो अपने साथियों तक इसको पहुंचाने का कष्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं कैनाल हेडवर्क्स फोर्थ सेमेस्टर का यह लेक्चर है और लेक्चर नंबर है आपका सेवन। तो पहला क्वेश्चन है आपका, into how many groups the gravity weir is subdivided. Gravity weir जो है, गुरुत्व वियर को कितने समूहों में विभाजित किया गया है। पहले तो हम ये समझने की कोशिश करें कि वियर क्या होता है। वियर होता है जो हमारा, जब हम कैनाल का वाटर रोकते हैं तो उसके लिए एक स्ट्रक्चर बनाई जाती है। जैसे मान लीजिए ये रिवर आ रही है, इस रिवर का, ये रिवर आ रही है, इस रिवर का पानी रोक के हमें कैनाल में देना है। किसी कैनाल में ये रिवर आ रही थी, इस रिवर का पानी हमें कैनाल में यहाँ पर देना है, तो इसके लिए यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनाई जाएंगी। ठीक है, यहाँ इस साइड में, और कितना पानी इधर निकलेगा उसके बारे में बात की जाएगी। यहाँ स्ट्रक्चर जो है वो आपकी बनाई जाएगी। देखिए यहाँ पर इस तरीके से अगर पानी का फ्लो ये है तो यहाँ स्ट्रक्चर बनाएंगे और उसके बाद यहाँ से हम पानी को निकालेंगे। ठीक है, एक्स्ट्रा वाटर आप ऐसे बाहर को निकाल सकते हो। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर बनती है, इसको बोलते हैं वियर। वियर के बारे में डिटेल स्टडी तो मैं आगे बताऊंगा ही। तो यह कितने समूहों में विभाजित किया जाता है, तो ए ऑप्शन है आपका फाइव, बी ऑप्शन है आपका फोर, सी ऑप्शन है आपका थ्री, डी ऑप्शन है आपका टू। तो here the right answer is, here the right answer is three. गुरुत्व वियर को तीन समूहों में विभाजित किया जाता है। Into how many groups the gravity weir is subdivided, तो there is it is three. ठीक है, यहां तक नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पढ़ते हैं। Which type of weir is suitable for any type of foundation? Which type of weir is suitable for any type of foundations? किस प्रकार के वियर के लिए किसी भी प्रकार की नींव के लिए उपयुक्त है, मतलब कौन सा वियर किसी भी प्रकार की नींव बनाई जा सकती है कौन से वियर के लिए। तो यह पूछा गया है कि किस वियर के लिए किसी भी टाइप की नींव आप जो है बना सकते हो। तो ए ऑप्शन आपका है स्लोपिंग वियर, स्लोपिंग वियर को हिंदी में बोलते हैं ढालू वियर। बी ऑप्शन है आपका वर्टिकल ड्रॉप वियर, हिंदी में बोलते हैं ऊर्ध्वाधर पात वियर। सी बोलते हैं, सी ऑप्शन है आपका पैराबोलिक वियर, हिंदी में बोलते हैं आपका परवलयिक वियर वियर। डी ऑप्शन है आपका मेसोनरी स्लोपिंग वियर, जिसका नाम है चिनाई ढाल वियर। ठीक है, अब यहाँ पर जो ये परवलयाकार है, ठीक है, परवलयिक वियर, इसको आप परवलयाकार वियर भी बोल सकते हैं हिंदी में, पैराबोलिक भी बोल सकते हैं, जो आप बोलना चाहें दोनों में, दोनों भाषाओं में और दोनों तरीकों से बोला जा सकता है। तो किसी भी प्रकार के वियर के लिए कौन सी फाउंडेशन किसी भी टाइप की बना सकते हो। तो ए ऑप्शन था आपका ढालू वियर या sloping weir, vertical weir, parabolic weir और मेसोनरी स्लोपिंग वियर। तो इसका जो सही आंसर होगा तो वर्टिकल ड्रॉप वियर में आप किसी भी प्रकार की फाउंडेशन का निर्माण कर सकते हो। वर्टिकल ड्रॉप वियर में किसी भी प्रकार की फाउंडेशन का निर्माण या नींव का निर्माण किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है what is the main difference between dam and weir? What is the main difference difference between the dam and weir? तो बांध और वियर में मुख्य अंतर क्या है, यह पूछा है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन का सार क्या है, what is the main difference, difference क्या है डैम और वियर में, वो भी कौन सा आपका मेन डिफरेंस, मुख्य अंतर क्या है यह पूछा है। तो पहला ऑप्शन पढ़ते हैं height and duration of storage, height and duration of storage. B option है कैपेसिटी ऑफ वाटर या पानी की क्षमता। सी ऑप्शन है मटेरियल यूज्ड फॉर कंस्ट्रक्शन, निर्माण के लिए प्रयुक्त सामग्री। डी ऑप्शन है आपका लोकेशन ऑफ स्ट्रक्चर या संरचना का स्थान। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो क्या है, height and Duration of storage, height and duration of storage. जब मैं आपको ये पढ़ाऊंगा सब्जेक्ट तो आपको यह चीजें और भी ज्यादा क्लियर होती चली जाएंगी। ठीक है, जो बांध होता है, डैम और वियर की, जब बांध और वियर में बांध की जो ऊंचाई होती है वो ज्यादा होती है वियर की तुलना में। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर आया है height and duration of storage. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पढ़ते हैं। In which type of weir energy dissipation takes place? In which type of weir energy dissipation takes place? किस प्रकार के वियर, किस प्रकार के वियर ऊर्जा का अपव्यय होता है? किस प्रकार के, किस प्रकार के वियर में ऊर्जा का अपव्यय होता है? ठीक है, तो आपको बताना है कौन कौन सा है जो वियर है। वो ए ऑप्शन है आपका बैराज, बी ऑप्शन है आपका vertical drop weir, C option आपका स्लोपिंग वियर, डी ऑप्शन है आपका पैराबोलिक वियर। पैराबोलिक वियर को परवलयाकार वियर बोलते हैं, परवलयाकार। ठीक है, स्लोपिंग को ढालू वियर बोलते हैं। इसमें मैंने लिखा नहीं है क्योंकि इसके हिंदी ऑप्शन मैंने नीचे दिए हुए हैं, तो आप यहाँ पर समझ लीजिए, बाकी मैंने नाम लिखे हैं तो आपको नाम याद हो जाएंगे। वर्टिकल ड्रॉप वियर को बोलते हैं ऊर्ध्वपात वियर। वर्टिकल ड्रॉप को क्या बोलते हैं? ऊर्ध्वपात वियर। ठीक है, और बैराज को तो आपका बैराज जानते ही हैं, बैराज ही बोला जाता है। ठीक है, तो जो भी हिंदी वाले हैं इसको वर्टिकल को बोलेंगे ऊर्ध्वपात वियर, सी को बोलेंगे सी स्लोपिंग वियर, स्लोपिंग को बोलते हैं ढालू वियर, और डी है आपका पैराबोलिक वियर, तो इसका हो जाएगा परवलयाकार वियर। ठीक है, और बैराज तो ऑप्शन है ही है। तो पूछा क्या गया है, किस प्रकार के वियर में ऊर्जा का अपव्यय होता है, in which type of weir energy dissipation takes place, या क्वेश्चन पूछा गया है, तो किसमें होता है, तो इसका राइट आंसर है आपका परवलयाकार वियर, परवलयाकार वियर, परवलयाकार, यहाँ पर इला है वियर। ठीक है, राइटिंग मेरी बहुत अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी काम चलाऊ है, आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट है आपका which weir is also called dry stone slope weir, which weir is also called dry slope, dry stone slope weir, किस वियर को शुष्क पत्थर ढाल वियर भी कहा जाता है? ठीक है, ड्राई का मतलब यहाँ पर शुष्क, स्टोन का मतलब आपका पत्थर, स्लोप का मतलब ढाल। ठीक है, तो ए ऑप्शन है आपका मैसोनरी वियर, बी ऑप्शन है आपका ग्रेविटी वियर, सी ऑप्शन है आपका rock fill weir, B option है, डी ऑप्शन है आपका कंक्रीट वियर। ए ऑप्शन है आपका चिनाई वियर, बी ऑप्शन है आपका गुरुत्व वियर, सी ऑप्शन है आपका चट्टान भरत वियर, और डी ऑप्शन है आपका कंक्रीट वियर। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही उत्तर होगा वह क्या होगा, आप समझ रहे होंगे शुष्क पत्थर ढाल वियर है तो यहाँ पर जब पत्थर का नाम आ गया है तो क्या हो जाएगा? चट्टान भरत वियर या rock fill weir is the right answer. Question से ही आपको पता चल रहा होगा। नेक्स्ट है आपका which type of weir is suitable for hard clay consolidated gravel foundation. Which type of weir is suitable for hard clay and consolidated gravel foundation. कठोर मिट्टी और संघनित बजरी। कंसोलिडेशन क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूं। जब आपका कोई सॉइल है और वो सॉइल पानी के दबाव से, पानी पड़ने से एक नेचुरल, बिना किसी आपके आर्टिफिशियल कॉम्पैक्शन के, बिना किसी आर्टिफिशियल इंस्ट्रूमेंट के दबाए से या मैनुअली दबाने के छोड़कर लगातार मिट्टी में जो दबाव होता है, मिट्टी जो संकुचित होती है, जो कॉम्पैक्ट होती है, उसको बोलते हैं कंसोलिडेशन। अगर ये प्रोसेस कैसे होती है? नेचुरल प्रोसेस होती है। तो कंसोलिडेशन को हिंदी में बोलते हैं संघनन। तो which type of weir is suitable for hard clay and consolidated gravel foundation. कठोर मिट्टी और संघनित बजरी के लिए, नींव के लिए किस प्रकार का वियर उपयुक्त है। इसी टाइप से प्रश्न जो है पेपर में पूछे जाएंगे। आप लोग इन प्रश्नों को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं आप लोग उस पेपर में बिल्कुल भी गर्दन नहीं मूव कर सकते हैं, तो आपको ध्यान से पढ़ना ही होगा। और अगर आप अभी पढ़ लेंगे तो objective questions की तैयारी अगर अच्छी हो गई तो कंपटीशन में भी आपको फायदा मिलेगा। तो ए ऑप्शन है आपका ग्रेविटी वियर, गुरुत्व वियर। बी ऑप्शन है नॉन ग्रेविटी वियर, तो अगुरुत्व वियर। सी ऑप्शन है masonry weir with a vertical drop, ऊर्ध्वपात वाला चिनाई वियर। डी ऑप्शन है आपका rock fill weir with sloping aprons, तो ढालू तहबंद सहित चट्टान भरत वियर। ठीक है, भरत बोलते हैं फिलिंग को। ठीक है, तो इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर जो होगा आपका masonry weir with vertical drop होगा। मेसोनरी वियर ऊर्ध्वपात वाला चिनाई वियर जो है वो किसी प्रकार की जो आपकी कठोर बजरी होती है, इस प्रकार की कठोर मिट्टी या संघनित बजरी इस नींव के लिए उपयुक्त है। ठीक है, तो ऊर्ध्वपात वाला चिनाई वियर जो है वो कठोर मिट्टी और संघनित बजरी नींव के लिए उपयुक्त है। ठीक है, मतलब जब फाउंडेशन आपकी होगी वो कठोर जो संघनित नींव होगी तो उसके लिए हम वियर कौन सा निर्माण करेंगे? आपका सी वाला weir, masonry weir with vertical drop का निर्माण करेंगे। यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पढ़ते हैं, नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। What does the diagram represent. यहां पर एक डायग्राम होगा, I think ये यहाँ पर एक डायग्राम आप लोग देख रहे हैं, एक क्वेश्चन में मैं आपको डायग्राम दिखा रहा हूँ। इस डायग्राम को आप लोग देखिए, यह डायग्राम क्या रिप्रेजेंट करता है यह आपको बताना है। यह डायग्राम क्या आपको बता रहा है यह आपको बताना है। ठीक है, यह जो चित्र है यह आपको क्या बता रहा है इसको बताएं। इस चित्र को आप लोग ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर डिवाइड वाल है, यहाँ पर बफल वाल बनी हुई है, यहाँ पर वियर क्रस्ट वाल बनी हुई है। ठीक है, तो इतना आप लोगों ने देख लिया होगा। अब इस डायग्राम के बाद मैं आपको बताता हूँ कि यह क्वेश्चन जो है उसका ऑप्शन क्या होंगे। तो इसको मैं बता रहा हूँ आपको कि इस क्वेश्चन के ऑप्शन क्या होंगे। तो what does the diagram represent, ये जो चित्र दिखाया मैंने वह क्या दर्शा रहा है। ए है आपका डिवाइड वाला विभाजक दीवार, बी है आपका प्लान ऑफ फिश लैडर या मछली सीढ़ी का प्लान, सी ऑप्शन है आपका स्कोरिंग स्लूस या निर्घर्षण स्लूस, डी ऑप्शन है आपका कैनाल हेड रेगुलेटर या नहर नियंत्रण शीर्ष नियंत्रक। ठीक है, तो इस जो नीचे आपको फिगर मैंने आपको अभी दिखाया था, उस फिगर में आपको जो दिखाई दे रहा था वो था प्लान ऑफ फिश लैडर या मछली सीढ़ी का प्लान। ठीक है, तो ये मछली सीढ़ी बनी हुई थी जो मैंने आपको अभी दिखाई थी। ठीक है, जब आपको pdf मिलेगी तो आप उसमें फिगर को बहुत अच्छे से देख पाएंगे। By constructing which structure we can help the fish in their migration, किस संरचना का निर्माण करके हम मछलियों को उनके प्रवास में मदद कर सकते हैं। देखिए, स्लो पढ़ने से एक फ़ायदा होता है कि हर बच्चे को चीज़ें समझ में आ जाती हैं। ठीक है, हमें कोई चीज़ को भगाना नहीं है, हमें सिर्फ सिलेबस को दौड़ाना नहीं है, हमें आपको समझाना है। ठीक है, तो बाई कंस्ट्रक्टिंग मतलब किस चीज़ को बनाने पर, which structure, कौन सी स्ट्रक्चर है जो सहायता करती है मछलियों के मूवमेंट में, मछलियों को प्रवाह करने में, माइग्रेशन करने में या प्रवास करने में। ठीक है, तो किस संरचना का निर्माण करके हम मछलियों को उनके प्रवास में मदद करते हैं। तो ए ऑप्शन है आपका विभाजक दीवार, बी ऑप्शन है प्लान ऑफ फिश लेडर, मछली सीढ़ी का प्लान ऐसा बनाते हैं हम, सी ऑप्शन है स्कोरिंग स्लूस, यहाँ पर आप ये प्लान भी हटा सकते हैं, यहाँ पर ये हटा सकते हैं। इसमें सही ऑप्शन जो आप रखिएगा वो सिर्फ इतना रखिए, फिश लैडर, मछली सीढ़ी। ठीक है, और नेक्स्ट ऑप्शन है आपका कैनाल हेड रेगुलेटर, नहर शीर्ष नियंत्रक। तो here the right answer is fish ladder या मछली सीढ़ी। मछली सीढ़ी क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा। मछली सीढ़ी क्या होगा, सही उत्तर होगा। जो मैंने पहले आपको फिगर दिखाया था वो मछली सीढ़ी का ही प्लान था। मछली सीढ़ी का प्लान मतलब मछली को निकलने के प्रवास के लिए बनाया गया रास्ता। ठीक है, जब हम कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं, कोई भी स्ट्रक्चर बनाते हैं जो पानी को रोकती है, चाहे वो बांध बनाए, बैराज बनाए या, तो उसके लिए हम मछलियों को निकलने के लिए जगह भी छोड़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका what device is placed in front of head regulator for silt removal. गाद को हटाने के लिए हेड रेगुलेटर के सामने कौन सा उपकरण रखा जाता है? गाद को हटाने के लिए हेड रेगुलेटर के सामने कौन सा उपकरण रखा जाता है? तो ऑप्शन ए है आपका वियर, ऑप्शन बी है आपका सिल्ट एक्सट्रैक्टर, ऑप्शन सी है सिल्ट एक्सक्लूडर और ऑप्शन डी है आपका बैराज। ठीक है, ऑप्शन ए है आपका वियर, ऑप्शन बी है आपका गाद निस्सारित्र, ऑप्शन सी है गाद बहिष्कारक, ऑप्शन डी है आपका बैराज। यहाँ पर इंग्लिश में पढ़ेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, सिल्ट एक्सट्रैक्टर और सिल्ट एक्सक्लूडर। ठीक है, तो इंग्लिश में पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, कोई बात नहीं। जिनको हिंदी इंग्लिश में समझ में नहीं आता है, कम आता है, जैसे मैंने बच्चों के कमेंट देखे हैं, तो अगर हिंदी में आ रहा है तो आप लोग हिंदी में समझ सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सिल्ट एक्सक्लूडर या बाद गाद बहिष्कारक। अब यहाँ पर बेटा मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि सिल्ट का यहाँ पर मतलब ही क्या है। तो मतलब बेटा ये है कि जो हमारी रिवर होती है वह पहाड़ों से काटकर बहुत सारा गाद या बहुत सारी मिट्टी लेके आती है in the form of silt, है ना। अलग अलग टुकड़ों में वो विभाजित होती रहती है, बड़े पत्थर होते हैं उसके बाद वो घिसते रहते हैं और सिल्ट के फॉर्म में, महीन के फॉर्म में, रेत के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। जब हम इससे नहर निकालते हैं तो अब क्या करता है, ये नहर में भी जाने लगता है। अब भाई नहर आप बनाओगे, पता चला सिल्ट ही नीचे जमने लगी तो पानी का बहाव तो बाहर आ जाएगा। तो इसलिए हम प्रवेश करने से सिल्ट को रोकते हैं या रेत को प्रवेश करने से रोका जाता है कि जिससे नहर का तल जो है वो उथला ना हो। ठीक है, तो इसके लिए अलग अलग जो है वो ऑपरेटर्स लगाए जाते हैं। हेड रेगुलेटर मतलब शीर्षक जो रेगुलेटर है उसके सामने भी आपका क्या लगाया जाता है, सिल्ट एक्सक्लूडर लगाया जाता है। ठीक है, इतना आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे का क्वेश्चन करते हैं। Which device is used, which device is used for silt removal after it entrance the canal, after it enters the canal. नहर में प्रवेश करने के बाद गाद हटाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, the device which is used for silt removal after it enters the canal. नहर में प्रवेश करने के बाद गाद हटाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ए है आपका सिल्ट एक्सक्लूडर, गाद बहिष्कारक, बी है आपका सिल्ट एजेक्टर, गाद निष्कासक, सी है आपका वियर और डी है आपका बैराज। तो जैसे कि आप दोनों लोग, सभी लोग जानते हैं कि ये दोनों आंसर तो नहीं हो सकते हैं। तब ये दोनों आंसर नहीं हो सकते हैं तो फिर इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा आपका गाद निष्कासक। ठीक है, सिल्ट इजेक्टर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए शुरू करते हैं। नहर के हेडवर्क्स के लिए निम्न में से कौन सा नदी मार्ग खंड उपयुक्त है? नहर के हेडवर्क्स के लिए निम्न में से कौन सा नदी मार्ग खंड उपयुक्त है? Which of the following reaches of river, यहाँ पर आई है ये river is suitable for headworks of canal. ठीक है, तो यहाँ पर है पहाड़ी खंड माउंटेनियस रीच, अर्ध पहाड़ी या तलहटी खंड सब माउंटेनियस रीच, मैदानी या जलोढ़ खंड प्लेन और एलुवियल रीच, डी ऑप्शन है डेल्टा रीच या डेल्टा खंड। तो आप जैसा जानते हैं कि हमने आपको बताया था कि माउंटेनियस रीच अच्छा नहीं होता है क्योंकि वहाँ पर पानी की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। अर्ध पहाड़ी या तलहटी सबसे बेस्ट होता है, अर्ध पहाड़ी या तलहटी सबसे बेस्ट होता है नहर के हेडवर्क्स के लिए कि यहाँ पानी की स्पीड ना तो बहुत स्लो होती है और यहाँ बनाने के लिए जब हेडवर्क्स का निर्माण करते हैं तो आपने देखा होगा जब आप, आप हरि, उसमें हरिद्वार में जाते हो या ऋषिकेश में जाते हो तो आपको पहाड़ के पर्वत के छोटे-छोटे टुकड़े, पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े मिल जाते हैं, कुछ बड़े साइज के भी मिल जाते हैं जिनका यूज हम कंस्ट्रक्शन में कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका पढ़ते हैं, विभाजक दीवार तथा नहर मुख के मध्य स्थित जल पॉकेट में एकत्रित सिल्ट को नदी के अनुप्रवाह में निकालने के लिए वियर दीवार में आयताकार निकास रखे जाते हैं जिन्हें कहते हैं। कहने का मतलब है विभाजक दीवार, विभाजक दीवार तथा नहर के मुख के मध्य में स्टील पॉकेट में एक अनुप्रवाह में निकालने के लिए एक आयताकार दीवार में वियर दीवार में रखे जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, तो ऑप्शन है आपका, द इंग्लिश में पढ़, पढ़ देता हूँ, regulator outlets are kept in the weir walls to drain the silt collect in the water pocket located between the divider wall and the canal mouth which are called. ठीक है, rectangular outlets are kept in the weir, ठीक है, wall to drain the silt collected in the water pocket located between the divider wall and the canal mouth which are called. तो ऑप्शन ए है आपका अधा स्लूस या निर्घर्षण स्लूस, अंडर स्लूस या स्कोरिंग स्लूस। ऑप्शन बी है आपका कैनाल माउथ कंट्रोलर या नहर मुख नियंत्रक। ऑप्शन सी है आपका गेट। ऑप्शन डी है आपका शांत कुंड या स्टील पॉकेट। तो here the right answer is, here the right answer is under sluice and scouring sluice. Under sluice और स्कोरिंग स्लूस से हम क्या करते हैं, अंडर स्लूस और स्कोरिंग स्लूस से जो एकत्रित सिल्ट है उसको हम अनुप्रवाह में बाहर को निकाल दिया जाता है। ठीक है, अनुप्रवाह में सिल्ट को बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका प्रश्न है, अधः स्लूस या निर्घर्षण स्लूस द्वारा उच्च बाढ़ का डैश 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 पानी अनुप्रवाह में निकाल, निकल जाना चाहिए। मतलब अगर हम कोई स्लूस का निर्माण कर रहे हैं तो अगर उच्च बाढ़ लेवल आ गया है तो कितना ऊपर से पानी, कितना पानी परसेंट में निकल जाना चाहिए। तो the water of high flood should discharge, should be discharge downstream by the under sluice and scouring sluice. Scouring sluice या आपका अंडर स्लूस द्वारा उच्च बाढ़ का पानी जो है वो डाउन स्ट्रीम में निकल जाना चाहिए। तो कितना परसेंट निकल जाना चाहिए? ये ऑप्शन है आपका 10 से 15 परसेंट, बी ऑप्शन है आपका 15 से 25 परसेंट, सी ऑप्शन है आपका 25 से 30 परसेंट, डी ऑप्शन है आपका 30 से 35 परसेंट। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है आपका 10 से 15 परसेंट। 10 से 15 परसेंट जो वाटर है उसको निकल जाना चाहिए, क्योंकि वो हाई फ्लड लेवल जो है उससे ऊपर का पानी है उसको बाहर को अनुप्रवाह में निकल जाना चाहिए, डाउन स्ट्रीम में निकल जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है आपका what is the value of Bligh coefficient for coarse grain sand. ये याद करने वाले क्वेश्चन हैं। ब्लिग कॉफिशिएंट आपको पढ़ना पड़ेगा, जब थ्योरी का पोर्शन आएगा तो मैं उसमें ब्लिग कॉफिशिएंट पढ़ाऊंगा, ब्लिग थ्योरी के बारे में भी बताऊंगा। ठीक है, तो उसमें पूछा है, उसमें अलग-अलग वैल्यू दे रखी हैं ब्लिग कॉफिशिएंट की, उस टेबल को आपको याद करना पड़ेगा, तभी आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर पाएंगे। तो what is the value of Bligh coefficient for coarse grain sand, मोटी ग्रेन वाली रेत के लिए ब्लिग के गुणांक का मान क्या है। ठीक है, मोटी ग्रेन वाली रेत के लिए या सैंड के लिए ब्लिग के गुणांक का मान क्या है। तो ए ऑप्शन है आपका 15, बी ऑप्शन है आपका 12, सी ऑप्शन है आपका 5 से 9, 5 टू 9, डी ऑप्शन है आपका 8। तो here the right answer is, here the right answer is 12, here the right answer is 12। ठीक है, 14 होता है आपका मोटी ग्रेन वाली रेत के लिए ब्लिग का गुणांक। नेक्स्ट है आपका for mixed, for mixed with boulder and gravel and the for the loam soil the safe hydraulic gradient. Boulder बजड़ी के साथ मिश्रित रेत के लिए दोमट मिट्टी के लिए सुरक्षित जलदाब ढाल होना चाहिए। For sand mixes with boulder and gravel for loam soil the safe hydraulic gradient should be. Boulder और बजरी के साथ मिश्रित रेत के लिए दोमट मिट्टी के लिए सुरक्षित जलदाब ढाल होना चाहिए। ठीक है, तो पूछा है क्वेश्चन में कि बोल्डर और बजरी के साथ अगर मिश्रित रेत है तो दोमट मिट्टी के लिए सुरक्षित जलदाब ढाल कितना होना चाहिए। तो for the sand mix with boulder and gravel and the loam soil the safe hydraulic gradient should be, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वह आपके ऑप्शन है, ये ऑप्शन है आपका वन रेशियो फिफ्टीन, एक बटे पंद्रह, बी ऑप्शन है one divided by twelve, C option है one divided by five to one divided by nine और डी ऑप्शन है आपका वन डिवाइडेड बाई एट। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, one divided by five to one divided by nine. ठीक है, एक बटे पाँच से एक बटे नौ तक। जब आप इसकी थ्योरी पढ़ेंगे तो और आप टेबल पढ़ेंगे ब्लिग्स थ्योरी की तो आपको यह बहुत क्लियर हो जाएगा। बस कुछ दिन का और समय है, उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने के बाद फिर इसकी थ्योरी चलेगी। कुछ चैप्टर मैंने पढ़ा दिए हैं, बाकी के चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिससे आपको इरिगेशन बिल्कुल रट जाएगी, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा जब तक आपका पेपर होने को आएगा। ठीक है, as per Bligh theory thickness to be provided by taking a factor of safety equal to, Bligh सिद्धांत के अनुसार सुरक्षा का कारक के बराबर मोटाई प्रदान की जाती है। ब्लिग थ्योरी के अनुसार, ब्लिग थ्योरी सिद्धांत के अनुसार सुरक्षा का कारक या thickness to be provided taking या factor of safety equal to सुरक्षा का कारक के बराबर मोटाई प्रदान की जानी है। ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन है आपका two by three, B option है four by three, C option है one by three, D option है वन बाई टू। तो here the right answer is, here the right answer is four divided by three, चार बटे तीन जो है ये सुरक्षा कारक होता है या फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है एज पर ब्लिग थ्योरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what reaches the river flow in a zigzag manner. In what reaches the river flow in a zigzag manner, घुमावदार तरीके से नदी किस पहुंच में बहती है? घुमावदार तरीके से नदी किस पहुंच में बहती है? ए ऑप्शन है आपका बोल्डर रिवर स्टेज, नदी बढ़ी स्थिति में, ठीक है, लोअर रीचेज निचली पहुंच में, डिग्रेडिंग अवक्रमण में, टाइडल रिवर ज्वारीय नदी में या ज्वारीय नदी अवस्था में। तो इसमें क्या ऑप्शन होगा? इसमें पूछा है कि जिग जैग मोशन कब करती है, तो भैया देखिए रिवर जब बा-, तेज बाहर से ऊपर से निकलती है, गौमुख से मान लीजिए गंगा निकलती है, तो उसकी स्पीड बहुत होती है, तब तो सब जो आगे सामने आएगा काटती चली जाएगी। उसके बाद जब वो मैदानी क्षेत्रों में बहती है और एकदम लास्ट में जब पहुंचती है वो, तो उसकी स्पीड बड़ी स्लो हो जाती है। जब स्पीड स्लो हो जाती है तो पानी जो है वो धीरे धीरे चलने लगता है। ठीक है, जब धीरे धीरे चलने लगता है वाटर, तो जब पानी जो है धीरे धीरे चलने लगता है तो आप देखते हैं कि वो जिगजैग मोशन करने लगता है। ठीक है, तो उसको बोलते हैं आपका लोअर रीचेज, लोअर रीचेज। ठीक है, तो at the time of lower reaches, जब नदी लोअर रीचेज में होती है तो वह जिगजैग मोशन करने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which type of river, in which type of river building up of soil present, in which type of river building up soil is present. ढलान वाली नदी का निर्माण किस प्रकार की नदी में होता है? ठीक है, तो ढलान वाली नदी का जो निर्माण है वो किस प्रकार की नदी में होता है? तो ऑप्शन है आपका डेल्टा वाली, स्टेबल टाइप स्थिर प्रकार की, डिग्रेडिंग टाइप अवक्रमण प्रकार की और इग्रेडिंग टाइप या अनुक्रमण प्रकार की। ठीक है, तो आपका जो सही उत्तर है इसका वो होगा अग्रेडिंग टाइप अनुक्रमण में। ठीक है, तो जब ढलान पे नदी होती है तो क्या होता है? अनुक्रमण होता है, वो फ्लो करती हुई चली जाती है ढलान पर। नेक्स्ट है आपका, in which type of river there is reduction available of slope. किस प्रकार की नदी में उपलब्ध ढाल में कमी होती है? तो देखिए ये पूछा है, जैसे इस पोजीशन पे होगी तो इसके ढाल में लगातार पानी के स्लोप में कमी होती जाएगी। ठीक है, तो आपका ए ऑप्शन है आपका डेल्टा वाली, बी ऑप्शन है आपका स्टेबल टाइप, सी ऑप्शन है आपका डिग्रेडिंग और डी ऑप्शन है आपका एग्रेडिंग। तो here the right answer is degrading type. ठीक है, क्योंकि आपको ढलान में उसकी क्या होती रहेगी, कमी होती रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट है, जैसे आप ये देखिए यहाँ पर आप अगर नहीं समझे हो इन दोनों क्वेश्चंस को तो मैं बता देता हूँ। देखिए भाई, आप मान लीजिए नदी है हमारी, ठीक है, अब इसमें ये स्लोप है ऐसे, अब पानी गिरेगा तो ये स्लोप क्या होगा, बढ़ेगा भाई, घटेगा थोड़ो। पानी ऊपर से जब गिरेगा तो इसको काटेगा, तो काटेगा तो ये स्लोप क्या होगा, बढ़ेगा। इतना समझ गए ना इस क्वेश्चन के लिए, इस क्वेश्चन के लिए आप इतना समझ गए। उसके बाद जब नेक्स्ट पोर्शन में आप पहुंच रहे हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या हो रहा था, जब रिवर जो है ऐसे जा रही थी ऊपर को, तो भाई अब जब रिवर ऐसे जा रही है तो इसको काटेगी, जब धीरे धीरे काटेगी मिट्टी को तो ये इसका स्लोप क्या होगा, धीरे धीरे कम ही होगा ना। ओके, नेक्स्ट है आपका question, to prevent, to prevent the entry of silt in the canal and with the whose help it is removed outside. To prevent the entry of silt in the canal and with the with whose help it is removed outside. ठीक है, To prevent the entry of silt in the canal and with whose help it it is removed outside. नहर में सिल्ट का प्रवेश को रोकने के लिए तथा बाहर इसके सहयोग से निकालते हैं। ठीक है, तो किसके क्वेश्चन का अगर आप भाषा में मतलब ना समझे हों तो यहाँ समझ लीजिए जो मैं बता रहा हूँ। नहर में जो नहर है उसमें सिल्ट को एक तो प्रवेश के से रोके, और या बाहर जब प्रवेश से ना रोके तो अगर आ गई है तो बाहर भी निकाल दें। ऐसे कौन-कौन से ऑपरेटर्स हैं, कौन-कौन सी युक्तियां हैं या किसके सहयोग से हम सिल्ट को रोकते भी हैं और सिल्ट को बाहर निकाल भी सकते हैं अगर आ जाए तो। अब क्वेश्चन समझ गए होंगे आप, ठीक है, इसीलिए लिखा था whose help it is remove outside. ठीक है, ठीक है, prevent to prevent the entry और whose help it remove outside, इसीलिए यह लैंग्वेज लिखी हुई थी। तो ए ऑप्शन है आपका सिल्ट एक्सक्लूडर, सिल्ट अवरोधक, बी ऑप्शन है आपका सिल्ट निष्कासक, सिल्ट एक्सट्रैक्टर, सी ऑप्शन है आपका स्लूस और डी ऑप्शन है ए और बी दोनों। तो here the right answer is, here the right answer is, here the right answer is, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, सिल्ट एक्सक्लूडर जो अवरोधक है ये सिल्ट को रोकने में मदद करता है तथा निष्कासक जो है ये सिल्ट को बाहर निकालने में मदद करता है। तो इसीलिए बोथ आंसर आर करेक्ट। तो D option is the right answer, D option is the right answer. ठीक है, तो मित्रों यह वाला चैप्टर आपका यहीं पर समाप्त होता है। आपके MCQs इसके पूरे हो गए हैं, जितने ज़्यादा से ज़्यादा MCQs निकल सकते थे इस चैप्टर से मैंने आपको बताए हैं। इस तरीके से आपका Irrigation engineering का आज सातवां लेक्चर ख़त्म होता है। आज मैंने आपको हाईवे इंजीनियरिंग का भी मैंने आपको आठवां लेक्चर पढ़ा दिया है। इस तरीके से दोनों सिलेबस लगभग समान रूप से चल रहे हैं। हाईवे को मैं जल्दी ख़त्म कर दूंगा, मैं भी एक या दो दिन में ख़त्म कर दूंगा उसको, क्योंकि उसमें जो अगले दो चैप्टर हैं वो बहुत छोटे-छोटे हैं, उनको कंसाइज करके एक में बना देंगे। और इरिगेशन के जो अभी चैप्टर हैं वो थोड़े से बड़े हैं, लेकिन लास्ट में इसके भी चैप्टर बहुत छोटे हो जाएंगे। ठीक है, तो इरिगेशन का भी मोस्ट बहुत ज़्यादा पार्ट जो है वो आपका पूरा हो चुका है। अगर मैंने आपको यहाँ पर सात लेक्चर करा दिए तो इसका मतलब है सेवेंटी परसेंट कोर्स आपका पूरा हो गया है। तो मैक्सिमम क्वेश्चन आप इरिगेशन से पेपर में कर पाएंगे। इसलिए जो भी लोगों ने हमारे लेक्चर नहीं देखे हों और वो है इंतज़ार कर रहे हो कि सर जब सिलेबस पूरा करेंगे, तो सिलेबस आप ये मान के चलिए सेवेंटी परसेंट जब सिलेबस हो जाता है तो उसको लगभग कंप्लीट की श्रेणी में माना जाता है। तीन या चार, तीन या चार लेक्चर और आएंगे, वो मैं लगातार आपको डालता रहूँगा तीन चार दिन में। मैंने जो पाँच जुलाई तक वादा किया है वो मैं इरिगेशन और हाईवे में ज़रूर ही पूरा करूँगा। ठीक है, तो यहाँ का लेक्चर आज ख़त्म होता है। आप लोगों को लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। आप लोग अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और इरिगेशन को हमारे साथ इसी तरीके से समझते और पढ़ते रहिए। Thank you so much.